हाँ नमस्कार बागवान भाइयों, आज फिर से हमारा जो यूट्यूब चैनल है Chanshal apple में आपका स्वागत है। आज हम एक अहम विषय पे आप लोगों के बीच रूबरू होने जा रहे हैं। तो जैसे कि अब सभी बागवानों को पता ही है कि सेब का जो सीज़न है ख़त्म हो चुका है, तो प्लांट डोरमेसी की तरफ जा रहा है। तो मैक्सिमम क्या है कि अभी जो ऑर्चर्ड मैनेजमेंट का जो कार्य है वो अभी से स्टार्ट होता है, जिसमें कुछ disease को अभी से रोकना है, कुछ जैसे सूर्य की किरणें वगैरह पड़ती है उसको कैसे रोकना है, कैसे अपने सेब के तन को प्रोटेक्ट करना है। तो ये वीडियो खासकर उस एरिया के लिए जहाँ सन आवर ज़्यादा रहता है, सनी एरिया है ज़्यादा रहता है। तो एक बात करेंगे आज हम जो तने में जो एक पेंट लगता है, पेस्ट लगता है, जैसे हम स्टेम पेंट बोलते हैं उसको, चूना, नीला थोथा और अलसी के तेल का जो मिश्रण होता है उसको हम अपने वाइट वॉश करते हैं अपने सेब के तनों में। तो बागवान भाइयों, मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन है आप लोगों से, इतनी बड़ी इंडस्ट्री है तो इसमें जो सबसे ज़्यादा जो अभी हमारा खर्चा शुरू होता है, मतलब अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक, वो दो चीज़ों पर है। एक तो स्टेम पेंट जो हमारा लगता है और दूसरा है कि जो हम पेस्ट लगाते हैं, चौबटिया पेस्ट के बारे में बात करेंगे और थोड़ी सी बात करेंगे कि जो नेक्स्ट ईयर के लिए जो आपकी disease है उसको कैसे मैनेजमेंट करना है अभी। तो पहली बात करते हैं हम स्टेम पेंट की। तो स्टेम पेंट जो है कि मैक्सिमम कंपनियों का बाज़ार में आना शुरू हो गया, तो इसमें कई एक कंपनी है। तो जब भी आप लोग या हम लोगों ने स्टेम पेंट खरीदा है 10 लीटर या 20 लीटर की बाल्टी, तो उसमें कभी हमने डिस्क्रिप्शन उसकी पढ़ी है, कितने बागवानों ने पढ़ी है मैं नहीं जानता, लेकिन जहाँ पे मैं आजकल जो हमारे अपने विजिट चल रहे हैं ऑर्चर्ड में, तो वहाँ हम देखते हैं कि मैक्सिमम बागवान क्या कर रहे हैं आजकल की चूना तने में लगाना शुरू कर दिया है। तो जब हमने उनसे बात की कि आपने कहाँ से लाया, बोलते दुकान से लाया, तो हमने जब उस बाल्टी को पढ़ा तो उसमें देखा कि कोई भी डिस्क्रिप्शन नहीं थी, उसमें कोई मात्रा नहीं बताई गई थी कि इसमें चूना कितना है, नीला थोथा कितना है और अलसी का तेल कितना है। जो एक डिस्क्रिप्शन होती है वो कहीं नहीं दिख रही है। तो बागवान भाइयों, ये बहुत बड़ा एक स्कैम बोल सकते हैं या घोटाला हो सकता है। घोटाला तो नहीं है, एक ठगी है जो बागवानों की की जा रही है। तो मैक्सिमम बागवान के बाजार से स्टेम पेंट को लाते हैं और लगाना शुरू करते हैं, तो उसमें कोई डिस्क्रिप्शन नहीं। तो हम कैसे माने कि जो ये चीज़ बनी है ये बागवानों के लिए ओरिजिनल मिली है, मतलब बिल्कुल सही है, इसमें रेशो बराबर मात्रा में पड़ा है। यदि 2 किलो चूना है तो उसके साथ नीला थोथा कितना है, अलसी का तेल कितना, वो उसमें कुछ नहीं। तो बागवान भाई, मेरा मानना है कि उसमें नीला थोथा की जगह कहीं ना कहीं नीली मिलाया हो, हो सकता है ऐसा। तो बागवान भाइयों, हम लोगों को सचेत रहना है, क्योंकि इतना टाइम हो गया बागवानी करते करते, तो हम एक दूसरे की देखा देखी में रेडीमेड कार्य चीज़ें मिल जाए और लगाना शुरू करते। तो सबसे बढ़िया चीज़ क्या है कि आप घर में चूना लाएं, अनबूझा चूना लाएं, नीला थोथा लाए और अलसी का तेल लाए तो उसका जो मिश्रण बनेगा वो एक एक्यूरेट मिश्रण बनेगा, जो हॉर्टिकल्चर की नॉर्म्स है, कितना चूना पड़ना चाहिए, कितना नीला थोथा पड़ना चाहिए, कितना पानी का रेशो रहेगा, कितना अलसी का तेल रहेगा तो वो आप घर में बनाए तो आप अपने पैसे बचा सकते हैं और जो ये ठगी है मार्केट में चली, इससे बच सकते हैं। और जहाँ तक मेरा अपना क्वेश्चन हम बात वो करेंगे जो हम अपनी प्रैक्टिसेस करते हैं तो हमने अपने ऑर्चर्ड में इस बार लाल मिट्टी, गोमूत्र और गोबर और डीडीएल और साथ में चूना मिलाया उसमें, उसका लेप गोल बनाया तो हमने पूरे ऑर्चर्ड में इस समय, क्योंकि हमारे धूप का, धूप ज़्यादा रहती है, सुबह से शाम तक रहती है तो डायरेक्ट क्या है कि वो हमारे तने को हार्म कर देती है, जिससे sunbrun होता है। तो हम लोगों ने इस बार ये जो ऑर्गेनिक ही बोले इसको, जो अपने पास चीज़ें हैं, इसमें एक तो हमारा पैसा बची और दूसरी चीज़ कि प्योर बन गई। यदि बागवान भाई आप इस घोल को नहीं बना सकते तो दुकान से आप चूना लाए, नीला थोथा लाए और अलसी का तेल लाए तो आप घर पे बनाएँ, थोड़ा कष्ट होगा लेकिन चीज़ प्योर लगेगी। लेकिन जो आप बाज़ार से लाते हैं उसमें भारी मिलावट है, नीला थोथा की जगह उसमें मैक्सिमम नील मिलाया गया है, जिससे कई बार देखना किसी कंपनी का बिल्कुल ब्लू होता है, किसी कंपनी का थोड़ा सा वाइट रहता है, तो तकरीबन तकरीबन हम लोगों के साथ ठगी हो रही है। तो दूसरी बात स्टेम पेंट की तो हो गई, क्योंकि इसमें तो काफ़ी पैसा भी जा रहा है और नुकसान हो रहा है। और दूसरी चीज़ है कि आने वाला समय प्रूनिंग का समय, विंटर सीज़न है, सीज़न के बाद बड़ी काफ़ी टहनियाँ टूटी होती है, तो हम उसमें पेस्ट लगाते हैं जिसका मैक्सिमम होता है चौबटिया पेस्ट। अरे वो चौबटिया पेस्ट है क्या है, मतलब ढाई सौ रुपये में आप मान सकते हैं कि पेस्ट बन सकता है, जबकि आप कॉपर कार्बोनेट का ही रेट देखेंगे तो छः सौ रुपये के जी है, उसका संदूर पड़ता है छः सौ रुपये के जी वो है। और उसके साथ साथ अलसी का तेल, यदि आप ओरिजिनल अलसी का तेल लाएंगे तो 400 से 500 रुपये के जी वो पड़ेगा। तो कैसे पॉसिबल है कि ढाई सौ रुपये में कोई भी कंपनी हमारे को पेस्ट बना के दे। तो बागवान भाइयों, ये जो मार्केट में जो पेस्ट मिल रहा है इसको ना लगाए, उससे अच्छा है कि आप चिकनी मिट्टी और गोबर, ताज़ा गोबर का लेप लगाए घाव पे, वो बेस्ट पेस्ट रहेगा, क्योंकि बुजुर्ग भी पुराने ज़माने में वही लगाते हैं। नहीं होगा तो आप आ, कोई पेंट पड़ा हो तो उसको लगा सकते हैं, लेकिन जो बाज़ार से आप पेस्ट लाते हो वो आप अपना पैसा खर्च करते हो और आप देखेंगे जहाँ भी वो लगता है तो वो पूरा घाव जैसा बनाता है और स्किन को जलाता है, डैमेज करता है और दूसरी चीज़ें वो जल्दी निकल जाता है। तो ये दो चीज़ें थी स्टेम पेंट और स्टेम पेस्ट के बारे में। अवेयर रहे ज़रूर, अपनी पैसे को बचाए जितना हो सके कि जो सोर्स हमारे अपने पास है उसको यूज़ करें। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा बागवान भाइयों, जो हमारी शुरुआत है अभी से ऑर्चर्ड मैनेजमेंट में, तो सबसे ज़रूरी क्या है कि अब डोरमेंसी में प्लांट जाना चाहिए। आपके ऑर्चर्ड में यदि लीफ बचे तो आप पाँच प्रतिशत यूरिया का अभी स्प्रे कर दें, मतलब सात से दस के जी दो सौ लीटर पानी में स्प्रे मार दें और सारा पत्ता निकलेगा और एक बार ही निकलेगा। और यदि उसमें आपके ऑर्चर्ड में कोई भी disease रही है या स्पोर रहे हैं, मैक्सिमम तो आपका अभी जो बीमारियाँ हैं वो रही है तो उसको ख़त्म करने के लिए यूरिया की स्प्रे होनी चाहिए। सबसे पहले क्या है, स्कैब को रोकने के लिए यदि आप स्प्रे करते हैं यूरिया की तो पूरा पत्ता झड़ेगा, जो पत्ता झड़ेगा तो वो डीकम्पोज्ड हो जाएगा। तो जब आप स्प्रे ऊपर करें तो आप अपने ज़मीन में भी स्प्रे करें, जहाँ भी पत्ता पड़ा हो पड़ा होगा तो वो जल्दी से जल्दी डीकम्पोज्ड हो जाएगा। तो हम अपने ऑर्चर्ड मैनेजमेंट का पहला स्टेप यहीं से शुरू करेंगे, क्योंकि हमको स्कैब को रोकना है। क्योंकि यदि अस्सी और बयासी जो बयासी और तिरासी का दशक मतलब में स्कैब आया था और उसी स्पीड से इस साल भी हाइटों में स्कैब रहा है, तो आप अवेयर रहें, मतलब कहाँ पैसा देना है। कोई भी चीज़ खरीदते हैं तो उसमें डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़े, खासकर पेस्ट और स्टैम्प पेंट के बारे में और ऑर्चर्ड मैनेजमेंट में स्कैब को रोकने के लिए अभी आप यूरिया की स्प्रे कर सकते हैं। पत्ते झड़ेंगे तो सारे डिकम्पोज कंपोज्ड हो जाएंगे और नेक्स्ट ईयर के लिए आपको थोड़ी सी बीमारी से राहत मिलेगी। और यही चीज़ थी बागवान भाइयों, ये आज हम आप लोगों के बीच डिस्कस करेंगे। यदि आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगे ज़रूर लाइक करें और आपके सुझाव हमेशा सर्वोपरि रहते हैं। जय हिंद, जय Himachal.